Hey guys, welcome back to another video of basic electronics lecture number 16, and today in this video we will touch up a very important topic of basic electronics, that is sensors. Uh, पिछले वाले वीडियो में लेक्चर नंबर 15 में हम लोगों ने बात करी थी मॉसफेट के बारे में, that is metal oxide semiconductor field effect transistor के बारे में। और भी पहले हम लोगों ने बहुत सारे कंपोनेंट्स के बारे में स्टडी किया है, उनका वर्किंग, उनका क्लासिफिकेशन, डायग्राम के साथ मैंने आप लोग को सारी चीजें बताई है। इस पर्टिकुलर वीडियो से हम लोग एक नए यूनिट को टचअप करने वाले हैं और starting with the sensors, so let's get started. So guys, सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, that is what is sensor actually means. Sensor का मतलब एक्चुअल में होता क्या है, इसको डेफिनेशन के साथ अगर समझे, sensor is a input device which provides the output signal with respect to the input of the physical changes. इसका मतलब ये होता है कि सेंसर एक तरीके का इनपुट डिवाइस है जिसको हम लोग इनपुट दे सकते हैं और वो कुछ ना कुछ प्रोसेस करके हमें एक आउटपुट सिग्नल प्रोवाइड करता है। अब ये जो इनपुट होता है वो फिजिकल चेंजेस के अनुसार हम लोग उसको देते हैं। अब एनवायरनमेंट में या फिर वातावरण में जितने भी चेंजेस हो रहे हैं वो सारे जो चेंजेस है वो एज ए इनपुट लेता है सेंसर और एक आउटपुट में हमें एक सिग्नल भेजता है जो कि हम लोगों को आसानी से समझ में आए। अब इसका एग्जाम्पल भी मैं आप लोग को दूंगा, बट एक्चुअल में सेंसर काम कैसे करता है इसको थोड़ा सा अच्छी तरीके से समझ लेते हैं। सो गाइस, सबसे पहले फिजिकल चेंजेस ये इनपुट में लेता है कोई भी सेंसर, जो भी एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे हैं वो एज अ ये इनपुट लेगा और आउटपुट में क्या देगा, एक आउटपुट सिग्नल देगा। मतलब ये प्रोसेस करके एक्चुअल में एक सिग्नल जनरेट करेगा जो कि हमें अच्छे तरीके से समझ में आएगा कि एक्चुअल में हो क्या रहा है। अब इसका एक एग्जाम्पल अगर मैं आप लोग को दूं तो यहाँ पर मैं आप लोग को देना चाहता हूँ साउंड एनर्जी। साउंड एनर्जी जब हम लोग एक माइक को प्रोवाइड करते हैं तो माइक जो है वो उसको डिटेक्ट कर लेता है और उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। और ये जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल है वो हम लोग किसी भी सिस्टम में कनेक्ट कर सकते हैं या फिर पीसी में कनेक्ट कर सकते हैं और अपनी आवाज को रिकॉर्ड कर सकते हैं, उसे एम्पलीफाई कर सकते हैं। मतलब in the form of electrical signal ही ये सारी चीजें हम लोग कर सकते हैं। तो माइक्रोफोन भी एक तरीके का सिग्नल है जो कि फिजिकल चेंजेस को अपने अंदर लेकर एक इलेक्ट्रिकल सिग्नल जनरेट करता है जो कि हमारे काम का होता है, हमें वो चीज समझ में आती है। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है why do we need sensors. इसका मतलब ये होता है कि sensors का हमें क्यों जरूरत पड़ती है, इसको मैं आप लोग को समझाना चाहता हूं। तो सबसे पहले sensor is a device that detects the change in the environment and responds to some output on the other system. इसका मतलब मैंने आप लोग को ऑलरेडी समझा रखा है कि सेंसर एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि जो भी एनवायरनमेंट में चेंजेस हो रहे हैं ना उसको डिटेक्ट कर लेता है और उसके अनुसार एक आउटपुट को जनरेट करता है सिग्नल की फॉर्म में, जो कि हम लोग अदर सिस्टम में उसको हम लोग भेज सकते हैं। तो गाइज ये भी एक काफी अच्छी डेफिनेशन है, अगर आप लोग को सेंसर को डिफाइन करना है तो ये भी एक काफी अच्छी डेफिनेशन है, आप लोग इस टाइप से भी इसको डिफाइन कर सकते हो। बट अभी हम लोग अपने मेन क्वेश्चन के ऊपर आते हैं कि sensors की जरूरत हमें क्यों पड़ती है। इसको एक बहुत अच्छे तरीके से मैं आप लोग को एक्सप्लेन करूंगा एग्जाम्पल के साथ। अब जैसे कि आप लोगों को अगर कोई फीवर आता है, फीवर मतलब आप लोगों को अगर बुखार आता है तो आप लोग जनरली क्या करते थे, आप लोग एक मर्क्यूरी का थर्मोमीटर होता था, पुराने जमाने में मर्क्यूरी के थर्मोमीटर हम लोग यूज करते थे, अभी तो खैर डिजिटल थर्मोमीटर आ चुके हैं। बट ये जो मर्क्यूरी का थर्मोमीटर है उसको आप लोग उसके थ्रू हम लोग फीवर को मेजर कर पाते थे कि कितना फीवर हमें आया है। अब इसका मतलब क्या है कि हमारे बॉडी की जो हीट है ये एक फिजिकल क्वांटिटी हुई या फिर एक फिजिकल चेंज हुआ, उससे ये एक इनपुट सिग्नल बनाता है जो कि हमें बहुत अच्छे तरीके से समझ में आता है। जितना भी फीवर होता है तो उसके अनुसार हमारा जो मर्क्यूरी है वो एक्सपांड करने लगता है और हमें समझ में आता है कि हमें कितना फीवर हुआ है। तो ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है सेंसर का कि ये जो सेंसर है, ये जो आप लोग रेड कलर का देख रहे हो, उधर एक सेंसर लगा होता है जो कि सेंस कर पाता है कि हमारे बॉडी का टेम्परेचर कितना है और उसके अनुसार चेंजेस होता है हमारे मर्क्यूरी के थर्मोमीटर में। सो गाइज, इसीलिए हम लोग अपने sensors को इस्तेमाल करते हैं कि किसी भी फिजिकल चेंजेस को इनपुट में लेकर कोई भी एक आउटपुट सिग्नल जनरेट करना जो कि हमें आसानी से समझ में आए, उसको हम लोग सेंसर बोलते हैं और उसी चीज के लिए हम लोग sensors का इस्तेमाल करते हैं। अब गाइज एट दिस पॉइंट हम लोग एक स्टेटमेंट यहाँ पर स्टेट कर सकते हैं, that is to get the approximate और exact output of any physical changes we need sensors. मतलब कोई भी फिजिकल चेंजेस की अप्रोक्सीमेट और एग्जैक्ट आउटपुट लाने के लिए हमें sensors की जरूरत पड़ती है। Okay guys, moving towards our next point, that is the types of sensors. Mainly दो टाइप्स ऑफ sensors होते हैं। सबसे पहला टाइप होता है द एक्टिव sensors. इनकी डेफिनेशन ये बोलती है कि sensors which require any external energy source to produce the output is called as the active sensors. इसका मतलब होता है कि कुछ sensors ऐसे होते हैं जिनको एक एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स चाहिए होती है आउटपुट को प्रोड्यूस करने के लिए, उन्हें हम लोग एक्टिव sensors बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो एक्सरे होता है हमारा, रेडार होता है, ये सारे जो है वो एक्टिव sensors कहलाते हैं क्योंकि इनको एक, एक इलेक्ट्रिकल एनर्जी सोर्स इनको देनी पड़ती है, प्रोवाइड करनी पड़ती है। उसी के साथ साथ जो पैसिव sensors होते हैं वो, वो sensors होते हैं जिनको एनर्जी की रिक्वायरमेंट नहीं होती किसी भी आउटपुट को प्रोड्यूस कराने के लिए। जैसे कि जो कैमरा का सेंसर होता है वो एक्सटर्नल जो, अ, पावर सप्लाई है वो नहीं लेता, क्योंकि इसका मतलब ये होता है कि जो कैमरा है ना वो बेसिकली जितने भी लाइट्स हम लोगों को सामने दिखती है हमारे आंखों से, वही लाइट्स को कैप्चर करता है। एक जैसे कि एक्सरे ये होता है, एक्सरे के अंदर हमें एक्चुअल में एक एनर्जी सोर्स की जरूरत होती है, वेल कैमरा के अंदर, कैमरा का जो सेंसर होता है उसके अंदर एक्सटर्नल एनर्जी सोर्स की जरूरत नहीं पड़ती। आई होप गाइज आप लोगों को ये जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा, sensors का, टाइप्स ऑफ sensors का, क्या नीड होती है sensors की, ये सारी चीजें आपको समझ में आ चुकी होगी। If you like this video make sure to press the like button, also subscribe to my channel, turn on the bell icon to get amazing informative videos. बाकी मैं मिलता हूँ आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching me and peace out.